नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का SAHITya Jyoti. आज की इस वीडियो में हम लोग सुमित्रानंदन पंत जी द्वारा रचित जनगीत नामक कविता को पढ़ेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, जीवन में फिर नया विहान हो, एक प्राण एक कंठ गान हो। बीत अब रही विषाद की निशा, दिखने लगी प्रयाण की दिशा, गगन चूमता अभय निशान हो। तो जीवन में फिर नया विहान हो, विहान शब्द का अर्थ होता है सुबह, एक प्राण एक कंठ गान हो, बीत रही अब, बीत रही विषाद, विषाद शब्द का अर्थ होता है दुख, ठीक है, दुख या कष्ट आप जिसे बोल सकते हैं। और निशा शब्द का अर्थ होता है रात, और प्रायण शब्द का अर्थ होता है गति, ठीक है। और अभय शब्द का अर्थ होता है जिसमें भयभीत नहीं हो, अभय, अभय यानी भयभीत ना होना, ठीक है। तो आइए अब हम इसके सरलार्थ को समझते हैं, इसकी व्याख्या को देखते हैं। तो पहली पंक्ति देखिए, पहली दो पंक्तियों को देखते हैं कि जीवन में फिर नया विहान, विहान यानी सवेरा, विहान हो, एक प्राण एक कंठ गान हो। देखिए कवि कहते हैं कि जीवन में अब नया सवेरा आ गया है, ठीक है। तो कवि कहते हैं कि जीवन में अब नया सवेरा आ गया है, अब समय आ गया है सबको एकजुट होकर एक कंठ से उन्नति के गीत गाने का, यानी विकास के गीत को गाने का। इससे मैं बताती हूँ, कवि कह रहे हैं कि जीवन में अब नया सवेरा आ गया है, अब वह समय आ चुका है जब हम सभी को एकजुट होकर उन्नति के गीत गाने चाहिए, उन्नति के पथ पर आगे बढ़ना चाहिए। और क्या बताते हैं कवि आगे की पंक्तियों में कि बीत अब रही विषाद की निशा, दिखने लगी प्रयाण की दिशा, गगन चूमता अभय निशान हो। तो कवि आगे बताते हैं कि अब जीवन में दुखों और कष्टों की रात्रि बीत चुकी है, बीत रही विषाद की निशा, यानी कि अब जीवन से दुख और कष्ट की जो रात्रि थी वह बीत रही है और हमें क्या करना चाहिए, आगे बढ़कर अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा दिखाई देने लगी है। हमें आगे बढ़कर अपने लक्ष्य को प्राप्त करना चाहिए। और क्या करना चाहिए, अब इस एकता के दम पर हमको निर्भीक होकर, निर्भीक यानी जो किसी से डरता नहीं है, निर्भीक होकर हम आसमान की बुलंदियों का भी चूम रहे हैं, आसमान की बुलंदियों को भी चूम रहे हैं। तो स्पष्ट है कि जीवन के तमाम भेदभाव को मिटाकर।
कष्टों को भूलकर और एकजुट होकर उन्नति उन्नति करने का समय आ गया है। ठीक है, कवि हमें इन पंक्तियों में यही बता रहे हैं, अब हमें क्या करना चाहिए, जीवन में नया सवेरा आ चुका है और हम सभी को एकजुट होकर उन्नति के पथ पर आगे चलना चाहिए। हमारे जीवन में जो भी दुखों और कष्टों का समय था उसके खत्म होने का समय आ चुका है और हम सभी को क्या करना चाहिए, एकजुट होकर, निर्भीक होकर अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ना चाहिए और हमें आसमान की बुलंदियों को चूमना चाहिए। जीवन में जितनी भी तमाम भेदभाव है, कष्ट है, उन सभी को मिटा देना चाहिए, उन भेदभाव को मिटाकर आगे बढ़ना चाहिए। आइए आगे देखते हैं। आगे कवि एकजुटता पर बल देते हैं कि हम विभिन्न हो गए विनाश में, हम अभिन्न हो गए विकास में। एक श्रेय प्रेम अब समान हो, शुद्ध स्वार्थ काम नींद से जग, लोक कर्म में महान सब लगे, रक्त में उफान हो उठान हो। तो कवि क्या बता रहे हैं, देखिए कि हम विभिन्न हो गए। विभिन्न होने का मतलब होता है अलग अलग होना, ठीक है, अलग अलग होना, ठीक है। और अभिन्न होने का मतलब है एकजुट होना। अभिन्न का अर्थ होता है एकजुट। एक श्रेय, श्रेय यानी योगदान, प्रेम अब समान हो, शुद्ध स्वार्थ काम नींद से जग, लोक कर्म में महान सब लगे। लोक कर्म यानी देश के हित में, लोगों के हित में, रक्त में उफान हो उठान हो। आइए हम इसके अर्थ को देखते हैं। तो कवि क्या कह रहे हैं, कवि बताते हैं हमें कि जब हम अलग अलग हैं, ठीक है, तो कवि के अनुसार हम सब अलग अलग होकर विनाश के मुख के मुख तक पहुंच गए हैं। यानी जब हम में एकजुटता नहीं है, हम अलग अलग हैं, तो हम विनाश के कगार पर पहुंच गए हैं। लेकिन क्योंकि अब तो नया सवेरा आ गया है, नया बिहान आ गया है, तो आज पुनः एकजुट होकर विकास की राह पर अग्रसर हो रहे हैं। तो अब आवश्यकता इस बात की है कि हम आपस में समानता, प्रेम का संचार कर विकास का श्रेय, श्रेय यानी योगदान, सभी को उस चीज के लिए हम श्रेय दें, ठीक है, लोगों ने जो योगदान दिया है उसकी हम तारीफ करें। कवि का विचार है कि हमें अपने लोभ, अपने भीतर की जो लालसा है, स्वार्थ है, घृणा है, काम, निंद्रा, वासना, जो भी बुराइयां हैं, उन सबसे अपने आप को मुक्त कर सभी लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के काम में संलग्न यानी एकजुट हो जाना चाहिए, उसमें लग जाना चाहिए। और इसके लिए देश सेवा और जन सेवा की भावना अपने रक्त में भरकर अग्रसर होना चाहिए, क्योंकि जब हमारे रक्त यानी हमारे खून के भीतर देश प्रेम होगा, देश सेवा करने की भावना होगी, तभी हम उन्नति और विकास के पथ पर आगे बढ़ पाएंगे। आइए आगे की पंक्तियों को देखते हैं।
शोषित, ठीक है, यहाँ पे शोषित होगा। शोषित कोई कहीं न जन रहे, पीड़न अन्याय अब ना मन सहे। जीवन शिल्पी प्रथम प्रधान हो, मुक्त व्यथित संगठित समाज हो, गुण ही जन्मन किरीट ताज हो, नवयुग का अब नया विधान हो। तो शोषित का अर्थ क्या होता है? अत्याचार सहन करने वाला। जो व्यक्ति अत्याचार को चुपचाप सहन कर लेता है उसे हम शोषित करते हैं, कहते हैं। अत्याचार सहन करने वाला। पीड़न अन्याय अब ना मन सहे, जीवन शिल्पी, ठीक है, प्रथम प्रधान हो, मुक्त व्यथित। व्यथित का अर्थ होता है दुखी, व्यथित का अर्थ क्या होता है? दुखी। संगठित यानी एकजुट समाज हो। गुण ही जन्मन किरीट, किरीट का अर्थ होता है सिर पर बांधे जाने वाला एक आभूषण। ठीक है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है शब्दार्थ, आपको परेशानी नहीं होगी शब्दार्थ को लिखने में। यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि किरीट का अर्थ होता है सिर पर बांधे जाने वाला एक आभूषण और विधान का अर्थ होता है नियम कानून। ठीक है, आइए अब हम इसकी व्याख्या को देखते हैं। तो कवि कह रहे हैं कि शोषित कोई कहीं ना जन रहे। कवि कह रहे हैं कि समाज और संसार में व्याप्त सभी तरह के शोषण और अन्याय के विरुद्ध है। और वे लोगों से क्या आह्वान करते हैं? वे लोगों से आह्वान करते हैं कि पीड़न अन्याय अब ना मन सहे, कि अब कोई भी अत्याचार और उत्पीड़न को सहन ना करे। अन्याय और शोषण का मुक्त विरोध हो, यानी सभी मुक्त ऊंचे स्वर में जो है अन्याय और शोषण का विरोध करें। तो कवि की मान्यता है कि इस नवीन युग में जीवन और समाज को गढ़ने वाले शिल्पी अर्थात कृषक मजदूरों का समाज में सबसे ऊंचा स्थान होना चाहिए। ठीक है, जो हमारे समाज को गढ़ते हैं, बनाते हैं, वो कौन है? कृषक और मजदूर है। इसलिए समाज में सबसे ऊंचा स्थान किसका होना चाहिए? कृषकों और मजदूरों का होना चाहिए। ये जो कवि हैं वो एक ऐसे समाज की कल्पना करते हैं जो हर प्रकार के व्यथाओं यानी कि कष्टों दुखों से मुक्त हो और उसमें रहने वाले लोग क्या हो, संगठित हो। इस समाज में मानव की विशेषताओं यानी कि मनुष्य के भीतर जो खासियत है, गुण है, उसको महत्व दिया जाए तथा जाति, धर्म, रंग, वंश आदि के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव ना किया जाए, किसी भी प्रकार से उनके महत्व को ना तौल कर उनके गुणों की कद्र की जाए। और इस प्रकार इस नए समाज में इस नए तरह का नियम हो। और इसीलिए कवि कह रहे हैं कि अब जो है वो नया विहान आ चुका है, जीवन में फिर से नया विहान हो, यानी कि जीवन में फिर से नया सवेरा हो, एक नए तरह का समाज हो जिसमें सभी लोग एकजुट कर, एकजुट होकर रहे, जिसमें भेदभाव और कमियों को महत्व ना देकर जो गुण है उनको महत्व दिया जाए और उनके गुणों की कद्र की जाए तथा इस तरह का एक नया समाज बने। और इसीलिए इस कविता का नाम कवि ने जनगीत रखा है, क्योंकि इसमें जनता के बारे में बतलाया गया है कि समाज को किस तरीके का होना चाहिए, नया समाज किस प्रकार का बनना चाहिए। तो आशा है कि आपको यह कविता जरूर समझ में आई होगी और यह आप लोगों के लिए अत्यधिक उपयोगी भी होगी। तो अगर आपके लिए यह उपयोगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।